दियर गाइज वन्स अगेन आई वेलकम यू टू लुक ओन टू कोक ओन कहरें दोस्तों एक्जैम्स का सीजन आ चुका है और हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे नाकेवल लर्न करें बलकि बहुत अच्छे नंबर मिला एक्जैम में तो उसके लिए उनको स्ट्रेस फ्री और उनके ब्रेन को स्ट्रॉंग होना बहुत जरूरी है इसलिए आज हम पेश करने वाले हैं एक ऐसा हेल्दी एनरजी ड्रिंक जिससे नाकेवल उनको जो पढ़ेंगे वो याद रहेगा बलकि वो स्ट्रेस फ्री भी रहेंगे और अच् और फैटी एसिट से भरपूर होते हैं साथ ही हम ले रहे हैं किश्मिश आयरिन से भरपूर फिर हम ले रहे हैं पिस्टाशियो या पिस्ता पिस्ता बहुत अच्छा स्ट्रेस रिलीवर होता है प्रोटीन और फाइबर का बहुत अच्छा सोर्स होता है और इससे ब्रेन भी साहेक होता है और साती सात हड़ियों को मद्वूत करता है इसके साती सात हम डाल रहे हैं इसमें तर्बूज के बीज ये भी ब्रेन को बहुत अच्छे से डेवलप करने में हल्प करते हैं फिर हमने डाली है इलाइची जो की पेट को ठंडा रखेगी काली मिर्च जो है बदलते मौसम के सर्दी जुकाम से हमें बचाएगी और साथी साथ गले के लिए भी ये बहुत अच्छी होती है इसमें हमने डाली है सौफ जो की पेट को ठंडा रखेगी और हाँ रॉक शुगर या मिश्री मिश्री भी सर्दी जुकाम में बहुत हेल्प करती है इमुनिटी को बढ़ाती है और काली मिच के साथ जब ये मिक्स होती है तो इसके बेनेफिट्स कई गुना बढ़ जाते है फिर हमने इसमें लिए रोस बेटल्स जो की हमारे आरबी सीज को बढ़ाते हैं हमारे रेड बलड सेल्स को बढ़ाते है और साथ ही साथ पेट को और दिमाग को ठंडा रखने के काम मिलाते है फिर हमने इसमें लिया है नटमेग या जैफल जैफल जो है मीन लाने में साथ ही साथ दिमाग को ठंडा रखने में और पाचंत तंत्र को स्प्रॉंग रखने में बहुत हमारी हेल्प करता है अब हम एक छोटे से बॉल में अलग से कुछ स्ट्रेंड्स केसर या सैफरोन के लेंगे केसर जो होता है वो एंटी ऑक्सिजेंट से भरपूर होता है और एंटी एजिंग प्रोपर्टी जिसमें बहुत सारी भरी होती है अब ये सारे कॉंडिमेंट्स को हम एक बॉल में पानी के साथ में भरके कम से कम ओवर्माइट के लिए नहीं तो चार या पांच घंटों के लिए सोप करने के लिए रख देते हैं एक बार इसको हलका सा हम हिला लेंगे चला लेंगे ताकि सारे इंग्रीडेंट्स जो है वो अच्छे से उपर नीचे हो जाए तो इनको हमने रात भर के लिए भिगो लिया ये सोख हो चुके हैं फूल चुके हैं अब इसमें जो बादाम है इनके छिलके हम हाथ से पील आफ कर देंगे उतार देंगे वैसे ये औप्शनल है आपकी इच्छा होत उतार नहीं तो इनको रहने भी दिया जा सकता है अब इन सारे इंग्रीडेंट्स को हम छान लेंगे एक स्ट्रेनर की मदद से हम इनका पानी अलग कर लेंगे तो अभी जो बोल में पानी रह गया है इस पानी को हम अभी यही पे रोक लेते हैं जब हम इन सारे इंग्रीडेंट्स को पीसने के लिए मिक्सी में डालेंगे उस समय इसको हम सीधे जार में डालेंगे क्योंकि इसके अंदर पॉपी सीट्स रह गए हैं अभी जो बचे कुछे बदा में जो छीलने से रह गए थे इनको भी हम छील लेते हैं आप चाहें तो जैसे मैंने बता है ऑप्शनल है तो अब हम इसको मिक्सी के जार में डालेंगे इसका मैकसिमम बैनिफिट ड्रॉ करने के लिए बेस्ट होगा कि आप इसको सिल बटे पे अच्छे से पीस लें या फिर हमाम दस्ते में कूटेंट इसके सारे जूसेस निकल के बाहर आ जाएंगे हमारी दादी मा नानी मा इसी तरह से हमको सिखाया करती थी बताया करती हैं मगर अब वो दोर नहीं रहा अब मिक्सी के हेल्प ले सकते हैं अब यहां पे हमने वो बचा वो पानी आड़ किया और थोड़ा सा इसको डालूट करने के लिए थोड़ा पानी और डाला और साथ में जो हमने केसर भी गोया हुआ था वो भी हमने इसमें आड़ कर दिया यहां केसर के जो स्ट्रेंट्स हैं वो हमने बचा लिए हैं क्योंकि वो जब ठंडाई बनाएंगे हम तो उसमें हम लोग उपर से इसको गानिश करेंगे तो अब हम इस जादूई मिश्रन को पीस लेते हैं और इसका एक फाइन पेस्ट हम तयार कर लेते हैं हम इसको थोड़ा सा दरदरा पीसेंगे हलका सा ग्रेनी होना चाहिए यह तो यह देखे इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी नजर आएगी आपको अब आप एक सूखा साफ काच का जार ले लीजिए और उसके अंदर इसको भरके रख लीजिए यदि आप चाहते हैं यह तीन-चार दिन चले तो बेस्ट होगा इसे आप फ्रीजर में रख दीजिए अब यह कॉंसेंट्रेट आपके पास में तैयार है आपको रोज-रोज मेहनत करने की जरूत नहीं है बस आप इसको बच्चों को डेली दीजिए रेडिमिट बनाके अर मार्केट में इस तरह के बहुत सारे प्रेपेरिशन मिलते हैं जिसमें बहुत सारे केमिकल्स और बहुत सारे प्रेजरवेटिवड एड होते हैं तो उन से हमको बचना है यह natural है इसका कोई chemical effect नहीं है बच्चे इसको पिएंगे exams में भी अच्छा करेंगे marks भी चलाएंगे और stress free भी होंगे तो exams का fever जो है वो बड़े अराम से कट जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा तो इस ठंडाई को तयार करने के लिए पहले हम ले लेते हैं चीनी मैंने यहाँ पर 4-5 चम्मच चीनी लिए वैसे यह optional है आप अपने मताबिक स्वादर उस्वार चीनी लीजे और जो केसर था जो हमने विगो के रखा था उसमें हम थोड़ सा दूद आड़ कर लेंगे और उसके स्ट्रैंड्स हम इसमें आड़ कर देंगे अब इसमें मिलाएंगे वो कॉंसेंट्रेट जो हमने तयार किया था यहां जो इंग्रीडिन्स हैं हम दो गलास थंडाई के हिसाब से तयार कर रहे हैं अब हमने दूद अड़ किया ये दूद हमने उबाल के पहले ही ठंडा कर लिया है अब इसको हम चला लेंगे हो सके तो किसी बीटर की मदद से आप इसको अच्छी तरह से चला लीजे ताकि इसमें शक्कर अच्छी तरह से घुल जाए तो दोस्तों ठंडाई अब बिल्कुल तयार है अब हम इसको सर्व करने के लिए दो कांची ग्लास लेंगे उसमें आइस डालेंगे वैसे आइस ऑप्शनल है आप चाहें तो नाइब भी डालें इसमें हम कुछ रोस पेटल्स एड़ करेंगे ये गार्निशिंग के काम आएगा वैसे ये भी ऑप्शनल है अब इसमें हमने जो प्रेपरेशन तयार किया था ग्लास में हम इसको सर्व कर लेते हैं तो बच्चे एक्जाम स्ट्रेस फ्री और अच्छे माक से पास हों तो उनको ये ठंडाई दीजे और यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कर दीजे और हो सके तो इसे इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजे और यदि आपको वीडियो अच्छा लगे और आप चाहते हैं कि दूसरों के बच्चे भी पास हों तो आप ये वीडियो उन तक भी जरूर शेर कीजे अब इसको फाइनल टच देने के लिए आप इसको कुछ श्रेड़ बादाम के टुकडों से या कुछ ड्राइफूट से इसको आप गार्निश कर लीजे और इसको सर्व कीजे तो यदि वीडियो पसंद आया है तो इसको ट्राइज जरूर कीजेगा चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में Till then, all the best for your exams and happy summers Ciao